Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं व्रत या उपवास या फास्टिंग में खाने वाले कटलेट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे मूंगफली ले रही हूँ, जिसको बिना तेल के ही रोस्ट कर लूँगी। रोस्ट हो जाने के बाद मैं इसको दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी और फिर उसी कढ़ाई में मैं मखाना को भी थोड़ा रोस्ट कर लूँगी। ये सारे चीज़ जो है मैं फलहारी में जो खाते हैं वो ले रही हूँ। आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं, कहीं कहीं कुछ चीज़ें नहीं खाई जाती हैं। मैं यहाँ पे साबूदाना भी ले रही हूँ, उसको भी मैं थोड़ा फ्राई कर रही हूँ और इसको भी मैं दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी और इन सभी को थोड़ा ठंडा होने तक वेट करूँगी। ठंडा होने के बाद मैं एक एक करके सबको मिक्सी में लेकर पीस लूँगी और एक पाउडर के जैसा बना लूँगी। ये साबूदाना रेडी हो गया और ये मखाना को अब मैं पीस लेती हूँ। फिर मैं मूंगफली सारे रोस्टेड जो है उसको मैं पाउडर बनाकर एक बाउल में निकाल लूँगी। यहाँ पे मैं बॉयल कच्चा केला ले रही हूँ और आलू भी ले रही हूँ। आप चाहे तो दोनों में से कोई एक को भी ले सकते हैं या दोनों को भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे दोनों को आधा आधा ले रही हूँ, कच्चा केला और दो बॉयल आलू ले रही हूँ। आप या तो फिर बॉयल आलू भी ले सकते हैं या सिर्फ कच्चा केला के साथ भी इसको बना सकते हैं बॉयल वाले। अब मैं आलू और केला को अच्छे से घस लेती हूँ और केला को भी मैं वैसे ही घस लूँगी। ये सभी को मैं वापस से जो पाउडर बना के रखी हूँ उसमें ऐड कर लूँगी। अब इसमें मैं कुछ और चीज़ें डालूँगी, जैसे मैं बीटरूट और कैरेट ले रही हूँ, हरी मिर्च ले रही हूँ। आप इसमें और भी अपने मनपसंद की सब्जियाँ ले सकते हैं। धनिया पत्ती और सेंधा नमक, ब्लैक पेपर पाउडर। यहाँ मैं सेंधा नमक ले रही हूँ, ये फलहारी में खाते हैं। अगर आप फलहारी के लिए नहीं बना रहे तो आप नॉर्मल नमक भी ले सकते हैं। और सभी को अच्छी तरह गूंद लूँगी और एक सॉफ्ट डो के रूप में बना लूँगी। ये रेडी हो गया। अब मैं थोड़े से पोर्शन को लेकर बॉल की तरह बनाऊँगी और एक कटलेट का शेप दे दूँगी। ऐसे ही मैं सारे डो को कटलेट का शेप दे दूँगी। ये कटलेट्स रेडी हो गए। अब मैं यहाँ पे सिंघाड़ा का आटा ले रही हूँ और ये पोस्तो दाना। सिंघाड़ा के आटा में मैं थोड़ा नमक और पानी डाल रही हूँ और उसको अच्छी तरह एक मिक्स करके एक घोल तैयार कर लूँगी। सिंघाड़ा का आटा तो फास्टिंग स्पेशल ही है और धीरे धीरे पानी डालेंगे और थोड़ा सा पतला ही रखेंगे घोल को, बहुत मोटा नहीं रखेंगे।
ये घोल तैयार हो गई है। अब मैं एक कटलेट को पहले सिंघाड़ा आटा के घोल में डिप करूँगी और फिर पोस्तो दाना के ऊपर अच्छी तरह लपेट लूँगी। ऐसे ही मैं सारे कटलेट को रेडी करूँगी, सिंघाड़ा आटा में डालूँगी और फिर पोस्तो दाना में डालूँगी। ये अब फ्राई करने के लिए रेडी हो गया है। मैं पहले से फ्राई पैन को ऑयल के साथ गर्म कर रही थी। मैं यहाँ पे डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। अगर आप डीप फ्राई करना चाहते हैं तो बस तेल ज़्यादा डालकर उसको डीप फ्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बस सेलो फ्राई की तरह ही कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। और दोनों तरफ अच्छी तरह पका लेंगे, लो और कभी मीडियम फ्लेम पर रखेंगे जब तक कि गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। बीच बीच में दो तीन बार पलट कर दूसरे साइड पका लेंगे। लो फ्लेम और मीडियम फ्लेम पर ही रखेंगे। ये देखिए रेडी हो गया, कलर भी अच्छा आ गया है। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और बाकी बचे हुए कटलेट को भी मैं वैसे ही फ्राई कर लेती हूँ कम तेल में। ये अभी रेडी हो गए हैं फलहारी में खाने के लिए। Thanks for watching.